दोस्तों hello, doctor Jay Mehta here. आज के चैप्टर में हम लोकेशन ऑफ Endometriosis पे थोड़ी सी बात करेंगे। देखिए दोस्तों, हमने प्रीवियस Video में बताया है Endometriosis वो बीमारी है जिसमें जो एंडोमेट्रियल ब्लड है, करेक्ट, जो Uterus का सबसे अंदर का भाग है, वो एक्चुअली Menstruation के टाइम पे बाहर डिस्चार्ज हो जाता है। पर इसमें से थोड़ा सा जो पार्ट रहता है वो Fallopian Tube के द्वारा जाता है Peritoneum में भी। बहुत सारे कारणों के वजह से Endometriosis डेवलप हो सकता है, बट क्योंकि ये Reproductive System में Uterus सबसे नज़दीक है, इसके लिए one of the main reasons, main site जहां पे Endometriosis डेवलप होता है वो Uterus का मसल खुद है। ओके, Uterus के मसल में खुद जब Endometriosis डेवलप होता है ना दोस्तों, उस चीज को हम बोलते हैं Adenomyosis. ऑलराइट, Adenomyosis वो बीमारी है जिसमें Uterus का मोटापा, Uterus की थिकनेस बढ़ जाती है, स्पेशली Posterior Wall की थिकनेस, कॉमनेस्ट लोकेशन। दूसरा एकदम कॉमन लोकेशन जो हर पेशेंट को सुना रहता है, पता रहता है, वो है ओवरी। और ओवरी के अंदर जब Endometriosis की सिस्ट बन जाती है ना दोस्तों, उसको हमारे भाषा में, डॉक्टर लोग के भाषा में कहा जाता है चॉकलेट सिस्ट। सुना होगा आपने ये बात। तो सेकंड कॉमनेस्ट लोकेशन हो गया ovary. Of course guys, third commonest location है Fallopian Tube. Fourth commonest location है ये रीजन जिसको बोलते हैं यूट्रोसेक्रल लिगामेंट, मतलब Uterus के नीचे का और पीछे का हिस्सा, ये भाग। इनफैक्ट इस भाग का जब Endometriosis डेवलप होता है ना दोस्तों, उसको हम बोलते हैं डीप Endometriosis. डीप Endometriosis कई प्रकार का रहता है, पर एज अ पेशेंट आपको ध्यान रखना है कि Endometriosis अपने साधारण लोकेशंस को छोड़ के ब्लैडर, इंटेस्टाइन जिसको हम बोलते हैं बावेल, स्मॉल इंटेस्टाइन जो यहां पे ऊपर रहता है स्मॉल इंटेस्टाइन, उसके अलावा में डायफ्राम, अम्बिलिकस, पेम्बी और कोई भी स्कार टिश्यू पर डेवलप होने की क्षमता रखता है। इनफैक्ट दोस्तों, क्योंकि हम Endometriosis का इतना ज्यादा कर सर्जरीज करते हैं, हमने लंग का Endometriosis और मैंडिबल का Endometriosis भी देखा है और इंग्वाइनल का Endometriosis भी देखा है। Of course unique locations of endometriosis उभरते रहते हैं। हमने एक रिसेंटली पैराकार्डियक हार्ट के अंदर के Endometriosis का सर्जरी किया था, पर वो इस चैप्टर के परव्यू के बाहर है। एज अ पेशेंट ना दोस्तों, ध्यान में ये रखो कि Endometriosis एक पेल्विक डिसऑर्डर है और जो पेल्विस के बाहर Endometriosis हो जाता है उसे हम बोलते हैं एक्स्ट्रा पेल्विक Endometriosis. मतलब ये बीमारी बड़ी कॉमन है, ये बीमारी पेल्विस को अफेक्ट करती है और क्योंकि ये बीमारी पेल्विस को अफेक्ट करती है, ये बीमारी रिप्रोडक्शन को भी अफेक्ट करती है और क्योंकि ये बीमारी रिप्रोडक्शन को भी अफेक्ट करती है, Endometriosis के दरमियान एज अ पेशेंट दोस्तों आपको हमेशा एक एक्सपर्ट को दिखाना है।
आपको कभी ऐसा नहीं करना है कि घर के बाजू में किसी के भी पास में चले गए। भगवान के लीजिए, फाइंड आउट कीजिए एक्सपर्ट कौन है, जेन्युइन वाला एक्सपर्ट कौन है। इसलिए मैं चाहता हूं कि आप सभी अगर ये पूरा कोर्स पढ़ेंगे तो ये पूरे दो घंटे के कोर्स में आप भी थोड़े बहुत तो नॉलेजेबल हो जाएंगे, ताकि आप आपके बीमारी को लेके एक करेक्ट डिसीजन ले सकें। Thank you so much.